गाइस आपने एट्मोस्फेरिक प्रेसर का नाम तो सुनाई होगा आपको पता है कि ये होता क्या है मैं आपको बताता हूँ एट्मोस्फेरिक प्रेसर का मतलब होता है वह बल जो हवा दोरा लगाये जा रहे हैं किसी भी छेतरफल पर उसे हम एट्मोस्फेरिक प्रेसर कहता ह या उचाई बढ़ने के साथ साथ कम हो जाता है और इसलिए पहाडों पर खाना पकाने में सबसे ज़्यादा समय लगता है क्योंकि जहाँ पर प्रेसर कम होता है वहाँ पर खाना पकने में समय लगता है और जहाँ पर ज़्यादा होता है वहाँ पर कम लगता है इसलिए pressure cooker में खाना जल्दी पक जाता है वहीं हम बात करें तो atmospheric pressure उचाई temperature और प्रत्वी के rotation पर भी depend करता है atmospheric pressure नापने के लिए हम barometer का use करते हैं यदि barometer के rating अचानक से गिरती है तो इसका मतलब होता है कि तूफान आधी आने वाली है गाइज लाइक अब सब्सक्राइब इस चैनल और इस्टे करनेक्ट विद में फो डेली वान मेंट जी के धन्यवाद